दोस्तों हमारे किसी एक सब्सक्राइब कहना है कि मेरे laptop के अंदर wifi कनेक्ट है। अब मुझे इस wifi ka password देखना है, इसका password क्या है मुझे ये नहीं आता है, मुझे ये setting पता नहीं है कि कैसे laptop computer के अंदर कनेक्ट हुए wifi ka password देख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको वो setting बताएंगे जहां पर wifi ka password show होता है। आप इजीली इस वीडियो के द्वारा अपने laptop या computer के अंदर कनेक्ट हुए wifi ka password देख सकते हैं, उसकी setting ओपन कर सकते हैं। तो जानने के लिए, सीखने के लिए इस वीडियो को कंटिन्यू शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं techdirectory। सबसे पहले आपको माउस का राइट बटन क्लिक करना है। यहाँ पर है डिस्प्ले setting, आप इस पर क्लिक कीजिए। डिस्प्ले setting पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर होम आ रहा है, आप इस पर क्लिक कीजिए। होम पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क एंड इंटरनेट, आप इस पर क्लिक कीजिए। नेटवर्क इंटरनेट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके wifi इंटरनेट से संबंधित सारी setting आ जाएगी। आपको यहाँ पर नीचे आना है, यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा चेंज एडेप्टर ऑप्शन, ठीक है, आप इस setting पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर है wifi, आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स आएगा, यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा वायरलेस प्रॉपर्टी, ठीक है, आप इस पर क्लिक कीजिए। वायरलेस प्रॉपर्टी पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सिक्योरिटी मिलेगा, आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका सिक्योरिटी टाइप, इंक्रिप्शन में टाइप और नेटवर्क सिक्योरिटी यानी password, आपका नेटवर्क सिक्योरिटी है उसके आने डॉट डॉट डला है, ये आपके wifi ka password है। अब ये Show कैसे करेगा, आप Show कैरेक्टर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो यहाँ पर कैरेक्टर आ रहा है, वर्ड आ रहा है, कुछ भी या टाइप है, स्पेशल कैरेक्टर है, वो यहाँ पर पूरा आपका wifi ka password है। तो आपका जो भी इंटरनेट कनेक्ट है laptop के अंदर, उसका wifi password ये है, ठीक है। तो अदर का देखना चाहते हैं तो अदर का भी इस तरह का देख सकते हैं, बस आपको कनेक्ट करना है और फिर यहाँ पर आ जाना है, या फिर आपको जितने नेटवर्क आ रहे हैं उन पर क्लिक करके देख सकते हैं आपके wifi ka password laptop या computer के अंदर। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा दोस्तों। इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। धन्यवाद।